हाय दोस्तों, एक न्यू Update आया हुआ है tubeless spoke व्हील्स को लेके, जो कि आपने himalayan 450 में ऑलरेडी देख ही लिया होगा, बहुत लोगों को क्लियर हो भी चुका होगा। बट royal enfield ने जब इसको मिलान इटली में इसको अनवील किया तब कोई डिस्कशन नहीं हुआ एंड इसको लेके बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि क्यों इस पर कुछ डिटेल नहीं दिया गया, क्यों नहीं बताया गया, कब तक ये आने वाला है, ये सब डिटेल नहीं आई। दोस्तों जैसे कि बता दूं कि अभी सिर्फ और सिर्फ अनवील ही किया गया है एंड प्री बुकिंग जो है अभी स्टार्ट हो चुकी है। आप चाहें तो इस बाइक को, himalayan को बुक कर सकते हैं। बट अगर ये royal enfield अभी अभी से डिस्क्लोज कर देते या दो महीने तीन महीने में अगर आने वाला है तो कई सारे जो राइडर्स हैं वो himalayan को बुक नहीं करते। एंड एक चीज़ बता दूं कि अगर आपने himalayan ले भी लिया तो भी आप उसमें इंस्टॉल करा सकते हैं, because उसमें साइजेस जो हैं वो सेम ही है एंड टायर भी सेम ही है। टायर सभी बाइक में सेम है, आपको सी एट के टायर ही मिलने वाले हैं एंड ये tubeless tyre ही है। बट जो क्रॉस spokes हैं वो जो है थोड़ा टाइम लेंगे, जो उसका रजिस्ट्रेशन और सर्टिफिकेशन का जो प्रॉब्लम चल रहा है वो दो से तीन महीने में हो जाएगा, ऐसा इनसाइड Update आ रहा है। एंड वेबसाइट में भी अगर आप देखेंगे तो व्हाइट कलर में आपको tubeless जो स्पोक व्हील्स हैं वो देखने को मिलेंगे। ये वेबसाइट की ही जो सामने आप इमेज देख रहे हैं वो है। एंड उसका थ्री सिक्सटी व्यू अगर आप देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि उसमें tubeless spoke व्हील्स ही हैं। बट थोड़ा रजिस्ट्रेशन की वजह से जो है थोड़ा डिले जो है वहाँ पे देखने को मिल सकता है। बट जिनने भी अगर बाय भी किया हुआ है ना तो भी वो अपनी बाइक में इंस्टॉल कर सकते हैं एंड ये फॉर श्योर है, because already जो है इस पर प्रोडक्शन जो है आपने देखा ही होगा कि जब वो प्रोडक्शन की इमेजेस आई थी तो उसमें जो है हमने tubeless spoke व्हील्स देखा ही था एंड डिजाइनिंग के टाइम में भी था। बट ये हर एक मॉडल में नहीं है, ठीक है। टायर सभी में सेम है बट ये हर एक मॉडल में आपको नहीं मिल रहा है, बट आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है, जैसे ही वो लॉन्च होगा। एंड दोस्तों एक और क्वेश्चन आ रहा था इसके चेसेस को लेके, बहुत सारे राइडर ये भी पूछ रहे हैं कि इसमें जो बॉटम है ना, बॉटम में कोई भी सपोर्ट नहीं दे रखा, जो भी सपोर्ट है वो टॉप साइड में ही है, ठीक है, इसमें डाउन ट्यूब नहीं है। तो क्या ये रिलायबल है ऑफ रोडिंग के टाइम पे, ऐसा ना हो कि इंजन नीचे ही गिर जाए या फिर वो उतना जो है इंटैक्ट नहीं लग रहा इंजन। तो दोस्तों पहले एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि इंजन पे ना मल्टीपल जो है होल्डिंग बना रखी है। अगर आप टॉप और साइड बॉटम की तरफ भी देखेंगे तो हर जगह जो है आपको होल्स दिखाई देंगे एंड अच्छे से जो है इंजन को होल्ड किया गया। एंड royal enfield ने ये भी क्लियर किया था कि इसको सिर्फ और सिर्फ इंजन को अलग और चेसिस को अलग नहीं बनाया गया, दोनों को एक साथ में ही टेस्टिंग किया गया एंड अच्छे से royal enfield testing करने के बाद में ही जो है ये पूरा चेसिस फ्रेम जो है पूरा डिज़ाइन किया ताकि इंजन भी प्रॉपर रहे एंड उसकी प्लेसमेंट भी सही रहे और वो एयर फिल्टर भी सही से लगा रहे ताकि जो लेग एरिया है वो ज़्यादा वाइड ना हो, तो इसलिए उसको टैंक के नीचे ही जो है प्लेस किया गया है। तो बहुत सारी वर्किंग जो है ना royal enfield ने इसमें जो है बहुत ही सोच समझ के जो है की गई है। एंड यस, चेसिस का जो ये डाउट है मेरे को भी जैसे ही मेरे को हाईलाइट हुआ था मैं भी मैंने भी देखा एंड मेरे को दिखा कि बहुत सारे मल्टीपल जॉइंट जो है ना इसमें देखने को मिल रहे हैं। अगर आप टॉप में ही देखेंगे तो दो जगह पे वहाँ पर है एंड रेयर में भी जो है पीछे साइड में भी पूरा जो है उसकी जॉइंट्स जो हैं बहुत ही अच्छा बना रखा है। And compare to other engine जो फोर इलेवन इंजन था उससे थोड़ा लाइट वेट भी लग जो इंजन है वो देखने में लग रहा है। एंड दोस्तों एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि जितनी भी बाइक्स जो royal enfield मीडिया पर्सन्स को दे रही हैं उसमें tubeless spoke व्हील्स मैक्सिमम में नहीं है, कुछ ही बाइक्स में जो है देखने को मिली है।
उस पर ज़्यादा आपको डिस्कशन अभी देखने को नहीं मिलेगा बिकॉज उस पर अभी इंस्ट्रक्शन नहीं आया होगा। जैसे कि आपने देखा कि मीडिया पर्सन ने स्पेसिफिकेशन डिटेल पता होते भी नहीं बताया, क्योंकि कुछ गाइडलाइंस पा, पास की जाती हैं। जब भी आप royal enfield द्वारा जो कोई भी बाइक अगर आप लेते हैं तो गाइडलाइंस होती हैं और उसके आपसे वीडियो बनानी पड़ती है। तो मीडिया पर्सनस भी उसी तरह से जो है बाइक के रिव्यूज़ जो है आपको पास ऑन कर रहे हैं, ओपिनियन शेयर कर रहे हैं। अभी तक कईयों के ओपिनियन उतने ज़्यादा नहीं देखने को मिले, बट अभी जो लॉन्च है दोस्तों वो 24 को ऑफिशियली कर दिया जाएगा एंड उस टाइम में हमको प्राइसेस भी देखने को मिलेंगे। अब बहुत ज़्यादा वेट है, I know बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ रहा है, बट royal enfield एक सही प्लेटफॉर्म से जो है उसको लॉन्च करना चाहता है एंड लोगों में एक्साइटेड एक्साइटमेंट भी है और प्री बुकिंग जो है स्टार्ट हो गई है। आप चाहें तो उसको बुक कर सकते हैं। Tubeless spoke व्हील्स जो है दो से तीन महीने में ऑलरेडी आ जाएंगे, बाद में चाहें तो आप उसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं। I hope आपको कंप्लीट डिटेल मिल चुका होगा। जिनको छोटे मोटे डाउट्स आ रहे थे चेसेस को लेके, स्पोक व्हील्स को लेके, वो इस वीडियो में क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी कोई डाउट इंक्वायरी है, कमेंट सेक्शन टोटली ओपन है, वहाँ पर जाके आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। बाय।
It's not a game. It's a rage thing.